कुछ लोग ऐसे होते हैं जो बेवक्त मौत को भी बदल देते हैं।
इतना खून देख के लगता है इसे बड़ी बेरहमी से मारा है।
केजीएफ थ्री में आपको किन किन सवालों के जवाब मिलेंगे? मैं आपका स्वागत करता हूं Bollygrad के फिल्मी गलियारे। खून से लिखी हुई कहानी है ये, स्याही से नहीं बढ़ेगी। अगर आगे बढ़ानी है तो फिर से खून ही मांगेगी। kgf chapter 2 देख चुके हैं तो Prakash Raj का ये डायलॉग आपके जहन में रच बस गया होगा। यश स्टार केजीएफ 2 मौजूदा वक्त में वो फिल्म है जिसे लेकर देश ही नहीं दुनिया भर में बात हो रही है। एस एस राजामौली की बाहुबली के बाद एक दूसरी ऐसी फ्रेंचाइजी है जिसके सीक्वल का लोगों को बेसब्री से इंतजार। यश स्टारर केजीएफ 2 ने रिलीज होते ही बॉक्स ऑफिस पर तूफान ला दिया, लेकिन अब केजीएफ 3 का लोगों का इंतजार है। केजीएफ 2 के पोस्ट क्रेडिट सीन ने खलबली मचा दी। अब जब ये साफ हो चुका है कि केजीएफ 3 आने वाली है तो हर किसी के मन में यही सवाल है कि अब कहानी में क्या होगा, अब रॉकी क्या बवाल काटने वाला। और सबसे बड़ा सवाल, क्या राजा कृष्णप्पा बेरिया यानी रॉकी जिंदा है? डायरेक्टर Prashanth Neel बीते 10 साल से अपने दिल और दिमाग में कोलार गोल्ड फील्ड्स की कहानी लिए घूम रहे हैं। फिल्म के लीड एक्टर यश ने साफ शब्दों में कहा है कि केजीएफ 3 की कहानी और पूरी फिल्म केजीएफ 2 से भी अधिक दमदार होगी, हाई ऑक्टेन एक्शन सीक्वेंस होंगे। लेकिन सवाल उठता है कि जब केजीएफ चैप्टर 1 में रॉकी भाई को लेकर कोलार गोल्ड फील्ड का सिरमौर बनते देख लिया है, केजीएफ चैप्टर 2 में उसका पागलपन, अधीरा की मौत, केजीएफ को मिसाइल के हमलों से जमींदोज होते हुए और रॉकी को बीच समुद्र में सारा सोना लेकर डूबते हुए देख लिया है, तो आखिर kgf chapter 3 में क्या होने वाला है? अब जिन लोगों के मन में ये सवाल था कि केजीएफ 3 आ रही है या नहीं, इसका जवाब तो मिल गया होगा। इस पूरे मामले को समझना है तो हमें पहले फिल्म के फ्लैशबैक में जाना होगा, शुरू से शुरू करना होगा। हमने राजा कृष्णप्पा बेरिया को रॉकी बनते हुए देख लिया, ये भी देख लिया कि उसके दिमाग में क्या है, वो क्या करने वाला है। कोई ना तो जानता है ना ही सोच सकता है। लेकिन रॉकी ऐसा बना कैसे, ये जानना इसीलिए जरूरी है कि इससे दो बातें साफ हो जाएंगी। एक तो रॉकी चाहता क्या है और दूसरा कि रॉकी कहाँ जाकर खत्म होगा। फ्लैशबैक में गोते लगाइए और वो दो सीन याद कीजिए जब रॉकी ने बचपन में अपनी मरती हुई माँ को वचन दिया था कि एक दिन वो दुनिया का सारा सोना लेकर उसकी झोली में लाकर रख देगा। और दूसरा वो जब माँ ने रॉकी से वादा लिया, कहा था मैं नहीं जानती तू कैसे जिएगा, क्या करेगा, लेकिन इतना जानती हूं कि जब तू मरेगा तो दुनिया का सबसे अमीर और सबसे ताकतवर इंसान होगा।
रॉकी को तो पता है कि उसे क्या चाहिए। उसकी जिद है कि माँ ने जो वादा लिया था और उसने जो वादा किया था उसे हर हाल में पूरा करेगा। अब फ्लैशबैक का एक और झटका लेते हैं। बचपन से ही रॉकी से एक सवाल पूछा जा रहा है और हर बार वो उसका एक ही जवाब देता है। तब भी जब केजीएफ टू में गोली लगने के बाद वो बिस्तर पर होता है, क्या चाहिए तेरे को? रॉकी की आंखों में घुमड़ते काले बादल जीत की चीख में बदलकर एक ही शब्द कहते हैं, दुनिया। कुल मिलाकर बात यह है कि रॉकी को दुनिया का सबसे अमीर और सबसे ताकतवर इंसान बनना है। उसे दुनिया में वो इंसान बनना है जिसके पास सबसे ज्यादा सोना, क्योंकि मासूम उम्र में ही वो समझ गया था कि दुनिया को नचाना है तो उसे वो सुनहरी चमक देनी होगी जिसे देखकर आंखें चौंधिया जाए। तभी तो मजबूरों का मसीहा बनने के बाद भी केजीएफ टू में उसकी एक ही जीत थी, काम नहीं रुकना चाहिए और सोना निकालो। अब थोड़ा फ्लैशबैक को तेजी से आगे पीछे दौड़ाते हैं। फिल्म में एक किरदार है जिसे केजीएफ चैप्टर वन में दिखाया गया है और kgf chapter 2 में फिल्म के पत्रकार साहब यानी आनंद दोनों ही फिल्मों में एक ही इंसान से बात करते हैं। वो आदमी जो उन्हें रॉकी का किस्सा सुनाता है, कहता है कि वो गैंगस्टर नहीं Monster है। वही जो किस्सा बताता है कि कैसे पुलिस ने थाने में रॉकी को बिठा तो दिया, लेकिन जब लेकिन जब ड्राइविंग लाइसेंस पर नाम देखा तो पूरा आसमान हिलने लगा। वही कलेक्टर जिसने बताया था कि रॉकी कैसे सप्लायर का गन चेक करने के लिए तेरह लोगों के बीच अकेले पब में घुस गया, वही किरदार जो केजीएफ टू के आखिरी सीन में फिर आता है। आनंद उसके पास जाकर कहता है कि तुमने सही कहा था, वो गैंगस्टर नहीं Monster. अब जब याद आ गया है तो ये भी गौर कीजिए कि दोनों ही चैप्टर में कहीं भी इस किरदार को Prashanth Neel ने अभी तक एक्सप्लोर नहीं किया है, नहीं बताया है कि वो कौन है और वो आनंद की कहानी क्यों सुना रहा है, जबकि आनंद तो खुद केजीएफ में हर पल रॉकी के साथ। आप थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड करते हैं, आते हैं kgf chapter 2 पर। वो सीन याद कीजिए जब सीबीआई अधिकारी प्रधानमंत्री रमिका सेन के दफ्तर आकर पहली बार रमिका को रॉकी के बारे में बताता है, कहता है कि वो सबसे बड़ा क्रिमिनल है, सबसे बड़ा नेशनल इशू है, जिस केजीएफ के ऊपर से रॉकी ने प्राइवेट प्लेन को उड़ाने की इजाजत कभी नहीं दी, उसकी वो तस्वीर दिखाता है जिसे देखकर रमिका सेन हिल जाती है। इस सीन के साथ ही एक 10 सेकंड का सीन और दिखाया जाता है। एक अमेरिकी को कुर्सी पर बैठाकर दिखाया जाता है कि उसके हाथ में अखबार होता है जिसकी हेडलाइन है इंडियाज बिगेस्ट क्रिमिनल, और दूसरे हाथ में दुनिया का प्रतिष्ठित मैगजीन टाइम है जिसके कवर पेज पर लिखा है दुनिया का सबसे बड़ा क्रिमिनल। यानी जब तक रमिका को रॉकी के बारे में पता चलता है तब तक दुनिया के 16 देशों का सबसे बड़ा Monster बन चुका था। अब तो वक्त याद कीजिए जब रॉकी दोबारा अधीरा को घुटनों पर लाकर केजीएफ अपने हाथ में ले चुका।
वो केजीएफ में उन साथियों की लाश भी ले आता है जो आउटपोस्ट पर अधीरा के लोगों के हाथों मारे गए थे। फरमान की मां दुआ देती है कि तुझे अब कोई नहीं रोक सकता। केजीएफ में जमकर खुदाई का काम शुरू होता है। तब स्क्रीन ब्लैंक हो जाता है। हम 1979, 1980, 1981 सिर्फ ये साल के आंकड़े देखते हैं, यानी तीन चार साल बढ़ जाती है। रॉकी ने केजीएफ को अब पूरा शहर और इंडस्ट्रियल एरिया बना दिया है, लेकिन जिस तीन चार साल को एक झटके में Prashanth Neel ने छुपा लिया उसमें क्या हुआ है? क्योंकि इसके बाद ही रमिका सेन की एंट्री होती। इसके बाद ही पता चलता है कि रॉकी सोलह देशों का मुजरिम है। केजीएफ थ्री की कहानी का सबसे अहम हिस्सा यही होने वाला है। अब आते हैं उस सीन पर जहां अधीरा अपना आखिरी वार करता है। केजीएफ में घुसकर रॉकी पर बड़े नॉल वाली बंदूक से निशाना साधता है, लेकिन गोली रॉकी की बजाय उसकी बीवी को लग जाती है। अधीरा के हमले से पहले रॉकी अपने खासम खास कासिम चाचा से बात कर रहा होता है। वो उसे बताते हैं कि काम तेजी से नहीं हो पा रहा। रॉकी कहता है कि कब तक पुराने तरीकों से काम करोगे, नए टेक्नोलॉजी वाली मशीनें लाओ। कासिम कहते हैं कि मशीनें नहीं मिल रही। रॉकी कहता है कि अमेरिका से ले आओ। फिल्म में कायदे से पहला मौका है जब रॉकी के मुंह से अमेरिका सुनाई देता। अब आइए फिल्म के आखिरी सीन पर आते हैं। रॉकी जहाज में केजीएफ का सारा गोल्ड भरकर समंदर में जानबूझकर उसने ऐसी जगह चुनी जहां सारा सोना और खुद रॉकी बीस हजार फुट की गहराई के ऊपर है। यहां हमें दो बातें पता चलती हैं। पहले कि रॉकी ने सिर्फ भारतीय अधिकारियों को ही फैक्स नहीं भेजा, उसने अमेरिका और इंडोनेशिया के तटरक्षकों को भी फैक्स भेजकर वहां पर बुलाया। भारतीय जहाज से हुई बमबारी में रॉकी को समुद्र में सोना सहित डूबते हुए दिखाया जाता है, लेकिन क्या रॉकी मर जाता है? शायद नहीं, क्योंकि रॉकी का कैरेक्टर ऐसा है कि जहां सबकी सोच खत्म हो जाती है, रॉकी की वहां से शुरू होती है। तभी तो वो गैंगस्टर नहीं मॉन्स्टर है। अब पोस्ट क्रेडिट सीन पे आ गई। केजीएफ टू के खत्म होने के बाद पोस्ट क्रेडिट सीन में चार बड़ी चीजें दिखाई गई। एक तो kgf chapter 3 की फाइल मिलती है। दूसरी बात कि सीबीआई के अधिकारी रमिका सेन को बताते हैं कि रॉकी ने वहां इंडोनेशिया और अमेरिका के शिप को भी बुलाया था। क्यों बुलाया था नहीं पता। तीसरी कि इन सब के बीच सीआईए के अधिकारी रमिका सेन के पास आते हैं और रॉकी का प्रत्यर्पण मानते हैं, क्योंकि रॉकी अमेरिका का सबसे बड़ा मुजरिम, वो वहां कैसे मुजरिम बना ये भी नहीं बताया गया है। चौथी और आखिरी बात, रमिका सेन के चेहरे के एक्सप्रेशंस इस दौरान कुछ ऐसे हैं जैसे वो ऐसा कुछ जानती है जो उसने किसी को नहीं बताया है।
वैसे भी पोस्ट क्रेडिट सीन में भी भारतीय वायुसेना और थल सेना को फिर से हमला करते हुए दिखाया जाता है। रमका सेन को हमले के कागजात पर साइन करते हुए दिखाया जाता है, जबकि केजीएफ सिटी तो मिसाइल हमलों से जमींदोज है। फिर रमका ऐसा क्या है जो छुपा रहे? एक बात और, इनायत खलील अभी जिंदा है। रॉकी के केजीएफ सोने को यदि किसी और के गोल्ड के बिजनेस से सबसे बड़ा खतरा है तो वो इनायत खलील है। इनायत खलील ने रॉकी की धमक तो देख ली है, लेकिन वो अभी भी रॉकी के लिए खतरा है। ऐसे में रॉकी को अगर दुनिया पर राज करना है, इंडिया नहीं पूरी दुनिया का सीईओ बनना है, तो उसे इनायत खलील के सोने के धंधे को भी ठप करना होगा। कुल मिलाकर इस पूरे फ्लैशबैक और फास्ट फॉरवर्ड की जरूरत इसलिए थी कि आप ये समझ सके कि kgf chapter 3 की कहानी के लिए Prashanth Neel के पास अभी भी बहुत सारा मसाला है। मसला रॉकी कैसे 16 देशों के लिए मोस्ट वांटेड बना, कैसे उसने इनायत खलील को खत्म किया, उन 3-4 साल में कैसे उसने अपना साम्राज्य दुनिया भर में फैलाया, दुनिया के सबसे अमीर और सबसे ताकतवर इंसान बनने का उसका माँ को दिया वादा कैसे पूरा हुआ, वो आदमी कौन है जो पत्रकार आनंद को रॉकी की बादशाहत की कहानी सुनाकर उसे गैंगस्टर से मॉन्स्टर बता रहा है। रमका सेन को ऐसा क्या पता है जिसे वो छुपा रही है? क्यों उसने आनंद की लिखी हुई किताब एल डेरिडो को बैन कर दिया, जला दिया? जब केजीएफ सिटी जमींदोज हो चुका है तो फिर रमका सेन ने फिर कहां वायुसेना और थल सेना से हमला करवाए? क्या रमका सेन भी रॉकी से कहीं ना कहीं मिली हुई है? समंदर में जब रॉकी और उसका सारा सोना डूब रहा था तब वहां इंडोनेशिया और अमेरिका वाले क्या कर रहे थे? रॉकी अमेरिकी जांच एजेंसी सीआईए के निशाने पर कैसे आया? और इन सब से kgf chapter 3 में Prashanth Neel हमें ये भी बताएंगे कि क्या रॉकी को मिला जो बचपन से चाहिए था, दुनिया।